यस welcome student तो आज आपके नीट रिवीजन लेक्चर नंबर फाइव में सबका स्वागत है। तो आज के टॉपिक में हम क्या देखने वाले हैं? जो अमाइंस के अंदर आने वाली कुछ रिएक्शंस है कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर आने वाले रिएक्शन है, और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। चलो तो अभी यहाँ पे पहली रिएक्शन हम चालू करेंगे कौन सी? कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो अमोनिया के साथ यहाँ पे कैसे रिएक्ट होता है और इसका जो प्रोडक्ट है वो यहाँ पे किस रिएक्शन का स्टार्टिंग मटेरियल है वो यहाँ भी हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड यहाँ पे अमोनिया के साथ कैसे रिएक्शन करेगा देखेंगे। तो देखो अभी यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड और अमोनिया की यहाँ पे रिएक्शन होगा तो सीधी रिएक्शन यहाँ पे यहाँ पे एक वीक एसिड है, यहाँ पे एक वीक बेस है, तो यहाँ पे इनका रिएक्शन जो होगा एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन रहेगा। तो यहाँ पे मेंशन यहाँ पे वीक एसिड वीक बेस का न्यूट्रलाइजेशन, तो इसको हम क्या बोल सकते हैं कि ये एक हमारा अमोनियम सॉल्ट है। तो ये एक वीक एसिड वीक बेस का सॉल्ट है, इसको अमोनियम सॉल्ट बोल सकते हैं। यहाँ पे माइनस और यहाँ पे NH4 के ऊपर एक प्लस चार्ज रहेगा। तो यहाँ पे इसको सिंपली हिट करेंगे तो क्या मिलेगा, यहाँ पे आपका वाटर मॉलिक्यूल जो है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें से दो हाइड्रोजन और ये ऑक्सीजन यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, तो यहाँ पे अमाइड बनेगा। तो ये बन गया हमारा एसेटामाइड, एक अमाइड है। यहाँ पे देख सकते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड को यहाँ पे NH2 है और ये बेसिकली इसको प्राइमरी अमाइड यहाँ पे हम बोल सकते हैं, क्योंकि प्राइमरी क्यों बोलना है, क्योंकि नाइट्रोजन को यहाँ पे एक ही कार्बोनिल ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है, एक ही कार्बन प्रेजेंट है, तो इसको प्राइमरी अमाइड बोलेंगे। तो नेक्स्ट यहाँ पे देखें तो यहाँ पे यहाँ तक की जो कहानी वो अमाइड बनाने की कहानी। तो हमें अमाइड यहाँ पे कैसे बनेगा उसके लिए यहाँ पे हमें एक कार्बोक्सिलिक एसिड को लेना पड़ेगा, अमोनिया को लेना पड़ेगा। पहले तो अमोनियम सॉल्ट बनेगा और ये एक स्टेबल कंपाउंड है, इसको हम यहाँ पे लिखें, ये एक स्टेबल कंपाउंड है, इसलिए यहाँ पे हमें हीट करना पड़ रहा है और हीट करने के बाद यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, एक अमाइड मिलेगा। पॉइंट क्लियर है। चलो यहाँ पे नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट जो कंपाउंड लिया हुआ है वो है बेंजोइक एसिड। यहाँ पे एक, एक एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड, उसकी रिएक्शन हम अमोनिया के साथ करेंगे। तो यहाँ पे फिर से वही रिएक्शन हो जाएगी। यहाँ पे पहले तो अमोनियम बेंजोइट मिलेगा, ये एक बेंजोइक एसिड का सॉल्ट है। यहाँ पे देख सकते हैं एक अमोनियम बेंजोइट मिल गया और इसको यहाँ पे हम सिंपली हीट करेंगे तो क्या मिलेगा आगे वाले का, यहाँ पे देखो बेंजीन अमाइड मिल गया यहाँ पे, तो रिंग यहाँ पे CO N H two, ये भी प्राइमरी आपका अमाइड है। तो यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल का क्या होने वाला है, लॉस होने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसके दो हाइड्रोजन, इसका एक ऑक्सीजन निकल गया, तो यहाँ पे आपका बनेगा अमाइड। अभी तीसरी रिएक्शन हम एक ऐसी रिएक्शन देखने वाले हैं कि जो हमारे यहाँ पे आगे वाले आने वाले रिएक्शन का एक स्टार्टिंग मटेरियल है, तो इसको एक एकदम इंपॉर्टेंट करके रखना है इस रिएक्शन को। थैलिक एसिड हमारा यहाँ पे एक स्टार्टिंग मटेरियल है, देखेंगे यहाँ पे देख सकते हैं थैलिक एसिड। थैलिक एसिड के अंदर क्या है कि आर्थो पैरा पोजिशन पे आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप प्रेजेंट है। तो यहाँ पे दो एसिडिक हाइड्रोजन है, तो हमें यहाँ पे दो अमोनिया यहाँ पे यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे फिलहाल हम देख जो अमोनिया की कहानी चालू होगी वो यहाँ पे दो मोल से यहाँ पे हमें स्टार्टअप करना पड़ेगा, because यहाँ पे दो एसिड के ग्रुप लगे हुए।
तो चलो अभी यहाँ से इसका न्यूट्रलाइजेशन करेंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, तो यहाँ पे देखो दोनों का न्यूट्रलाइजेशन होने के बाद यहाँ पे अमोनियम थैलेट मिलेगा, एक सॉल्ट है, ठीक है। तो अभी ये अच्छा खासा स्टेबल सॉल्ट है, तो इसको यहाँ पे हम सॉल्ट के आगे हमें जाना है तो इसको क्या करना पड़ेगा, हीट करना पड़ेगा। तो इसमें से यहाँ पे दो वाटर मॉलिक्यूल का लॉस हो जाएगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखो दो वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से रिमूव हो जाएंगे, यहाँ पे एक वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो जाएगा और यहाँ से, तो ये ऑक्सीजन, ये दो हाइड्रोजन, तो यहाँ पे NH2 बचेगा। तो इसको हम क्या बोलेंगे, थैलामाइड बोलेंगे। तो ये हो गया आपका अमाइड, तो ये हो गया आपका अमाइड, तो ये हो गया आपका थैलामाइड। तो ये थैलामाइड हमारा बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड होने वाला है और ये जो कंपाउंड है वो अच्छा खासा स्टेबल है। अभी इसको आगे हम हिट करेंगे तो क्या हो जाएगा वो देखेंगे। तो देखो इस थैलामाइड को हम स्ट्रॉन्ग हीटिंग करेंगे तो यहाँ पे आपका अमोनिया जो गैस है वो यहाँ पे लिबरेट होने वाला है। तो अमोनिया गैस को लिबरेट होने के लिए क्या चाहिए, अमोनिया गैस को लिबरेट होने के लिए यहाँ पे NH2 और इधर से निकलेगा और इधर से हाइड्रोजन निकलेगा। तो यहाँ पे ये जो वाला पार्ट है तो ये देख सकते हैं इस NH2 का नाइट्रोजन हमने थोड़ा सा बाहर निकाला हुआ है ताकि हम यहाँ पे समझेंगे कि इस नाइट्रोजन NH2 इस नीचे वाले NH2 का एक हाइड्रोजन लेके जाएगा। तो फिर यहाँ पे बात क्या बनेगी देखो, तो यहाँ पे ये जो कंपाउंड है वो कुछ इस तरह से बनेगा और इसका जो नाम रहेगा वो थैलीमाइड रहेगा। तो ये रहेगा थैलीमाइड। और इस थैलीमाइड के अंदर एक खास बात बताता हूँ आपको, ये जो हाइड्रोजन है आपको नाइट्रोजन को कनेक्ट वाला जो हाइड्रोजन है वो काफी यहाँ पे क्या है, एसिडिक हाइड्रोजन है। तो ये हो गया हमारा एसिडिक हाइड्रोजन। तो एसिडिक हाइड्रोजन क्यों, क्योंकि एक तो ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव को कनेक्ट है, दूसरी बात यहाँ पे कार्बोनिल एक क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। तो यहाँ पे दो दो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इस नाइट्रोजन को कनेक्ट है कि जिसको यहाँ पे हाइड्रोजन प्रेजेंट है, इसलिए ये एक अच्छा खासा यहाँ पे एक थैलीमाइड एक एसिडिक कंपाउंड है। तो ये हो गया हमारा एकदम इंपॉर्टेंट स्टार्टिंग मटेरियल कि जो आगे आने वाले रिएक्शन के अंदर एक स्टार्टिंग मटेरियल करके काम करेगा, ठीक है। तो थैलीमाइड्स यहाँ पे कैसे बनेगा, तो पहले तो थैलिक एसिड को लेना पड़ेगा। थैलिक एसिड के अंदर क्या है, आर्थो पैरा पोजीशन पे दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, तो एक ही कंपाउंड के अंदर दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, तो इसलिए हमने दो मोल अमोनिया यूज किया है। फिलहाल ये जो है दोनों वीक एसिड होने के कारण इसका न्यूट्रलाइजेशन कंप्लीट नहीं हो पाता। यहाँ पे ये जो रिएक्शन है वो एक न्यूट्रलाइजेशन, एक रिवर्सिबल रिएक्शन है, तो यहाँ पे तो सॉल्ट तो बनेगा ही आपका। अभी ये सॉल्ट जो है वो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हीट करेंगे हम, स्ट्रांगली हीट करेंगे तो यहाँ पे इसमें से दो वाटर मॉलिक्यूल बाहर हो जाएंगे। तो दो वाटर मॉलिक्यूल बाहर हो जाएंगे तो यहाँ पे आपका थैलीमाइड मिलेगा, मतलब एक अमाइड मिलेगा। और इस अमाइड को हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्ट्रांगली हीट करेंगे तो क्या मिलेगा, तो यहाँ पे थैलामाइड है, थैलामाइड, तो यहाँ पे थैलामाइड मिलेगा, ठीक है। तो थैलामाइड को स्ट्रांगली हीट करेंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, आपका अमोनिया बाहर हो जाएगा।
एक मोल अमोनिया बाहर हो जाएगा। और यहाँ पे जो एक फाइव मेंबर साइक्लिक में रिंग बनेगा यहाँ पे नया, तो इसको हम थैलीमाइड बोलेंगे। थैलीमाइड के अंदर की खास बात आपको बताना है कि यहाँ पे एसिडिक हाइड्रोजन है। चलो अभी आगे यहाँ पे इसकी रिएक्शन देखेंगे। तो जो रिएक्शन है वो यहाँ पे गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस। तो ये गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस एक साइंटिस्ट नेम रिएक्शन के अंदर आने वाली रिएक्शन है। फिलहाल हम नेम रिएक्शन का जो पार्ट है वो यहाँ पे हम आने वाले सेशन के अंदर जल्दी जल्दी कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। चलो यहाँ पे गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस को समझते हैं। और ये गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस किसके अंदर यहाँ पे होती है, किसके अंदर नहीं होती है, वो यहाँ पे समझेंगे। मतलब एक डिस्टिंग्विश रिएक्शन है वो यहाँ पे कुछ हद तक कोई यहाँ पे हम देखेंगे कि इसके अंदर ओनली प्राइमरी अमाइन बनता है। दूसरी बात यहाँ पे हम देखेंगे कि ये ओनली एलिफेटिक अमाइन शो करते हैं, तो इसके अंदर दो बातें यहाँ पे क्लियर करेंगे। एक तो प्राइमरी अमाइन मिल रहा है और दूसरा यहाँ पे आपका एक एलिफेटिक ही अमाइन का फॉर्मेशन होगा, एरोमेटिक अमाइन यहाँ पे बनने वाले नहीं है। चलो तो यहाँ पे हम देखेंगे, तो इसके अंदर यहाँ पे लिखेंगे गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस, ये जो है यहाँ पे only primary amines, only primary amine, और जो भी प्राइमरी अमाइन है वो ओनली क्या है, एलिफेटिक अमाइंस में आने वाले हैं, एरोमेटिक अमाइन यहाँ पे टेस्ट देने वाला नहीं है। तो चलो यहाँ पे बात करेंगे। तो देखो यहाँ पे बात करेंगे एरोमेटिक अमाइन जो है यहाँ पे ये रिएक्शन देने वाला नहीं है, because aromatic amine के अंदर जहाँ पे आपका नेगेटिव चार्ज वहाँ पे स्टेबल होता है, बट पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे जो है बेंजीन रिंग के ऊपर स्टेबल नहीं होता है। तो यहाँ पे बात करेंगे, देखेंगे nucleophilic substitution reaction aromatic compound के ऊपर होने वाली नहीं है, because ring के ऊपर पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे बनता है तो फिर वो एक अनस्टेबल कंपाउंड हो जाता है, तो फिर इसलिए यहाँ पे नेगेटिव चार्ज यहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन वहाँ पे नहीं हो पाती। देखेंगे हम यहाँ पे उसको भी एक्सप्लेन करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे बात करेंगे, देखो पे देखो ये हमारा है थैलीमाइड। अभी इस थैलीमाइड को हमने इसके पहले इस रिएक्शन के इसके थैलीमाइड सिंथेसिस को हमने इसको बनाया हुआ है, तो थैलीमाइड को इसके पहले हमने बनाया हुआ है। तो यहाँ पे क्या है, ये एसिडिक हाइड्रोजन है, तो ये जो एसिडिक हाइड्रोजन है इसको रिमूव करने के लिए यहाँ पे OH माइनस मतलब अल्कोहलिक मीडियम में आपने KOH को लेके रखा है। तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये OH सीधा इस H plus को निकालेगा, तो यहाँ पे बात क्या बनेगी, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये OH ने H को निकाल दिया, तो यहाँ पे नाइट्रोजन को यहाँ पे आयनिक बॉन्ड के थ्रू पोटेशियम कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम बात करेंगे, यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल मिलेगा, तो यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पे मिलने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे कि ये जो है हो गया हमारा एक सॉल्ट बन गया, ठीक है। अभी इस सॉल्ट की रिएक्शन किसके साथ करेंगे, इस सॉल्ट की रिएक्शन यहाँ पे एक एलिफेटिक हमारा क्या है, अल्किल हैलाइड है। तो एलिफेटिक अल्किल हैलाइड के अंदर क्या होगा, अभी ये बॉन्ड कटेगा, ये क्लोरीन वाला बॉन्ड कटेगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज बनेगा, तो यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज बनेगा, तो एक स्टेबल पॉजिटिव चार्ज रहेगा, क्योंकि यहाँ पे आपका देख सकते हैं इस कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन है वो sp3 है।
तो एक स्टेबल है। बट इसके बदले में हम एरोमेटिक वाली बात लेंगे, एरोमेटिक हैलाइड लेंगे तो कैसे रहेगा देखो। तो एरोमेटिक वाली बात करेंगे तो यहाँ पे देखो ये बॉन्ड जब इस तरह से कटेगा तो इस sp2 वाले कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा और this positive charge is highly unstable. तो वो स्टेबल यहाँ पे वो रिंग वहाँ पे कर नहीं पाती, इसलिए यहाँ पे इसका नेगेटिव चार्ज निकालना थोड़ा सा इम्पॉसिबल है। तो इस नेगेटिव चार्ज को हम हटा नहीं सकते क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज इस नेगेटिव चार्ज को हटाना चाहता है, ये इस वाले केस में पॉसिबल नहीं है। तो ये नेगेटिव चार्ज इस वाले कंपाउंड, ऊपर वाले कंपाउंड का Cl minus negative charge को हटा सकता है, इसलिए यहाँ पे ऊपर बोला है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पॉसिबल है, बट इस केस में हम बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पॉसिबल नहीं है, because यहाँ पे जो है ये जो अनायन है, किसका अनायन है, ये एक आपका थैलीमाइड का अनायन है। थैलीमाइड का अनायन इस एरोमेटिक के नेगेटिव चार्ज को हटा नहीं सकता, मतलब एरोमेटिक का कोई भी नेगेटिव चार्ज यहाँ पे थोड़ा सा निकलने में दिक्कत करता है, इसलिए यहाँ पे ये रिएक्शन एरोमेटिक कंपाउंड के अंदर पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे एलिफेटिक की ओनली। तो चलो यहाँ पे ये जो नेगेटिव चार्ज है वो यहाँ पे इस यहाँ पे अटैक करेगा, तो यहाँ पे अटैक करेगा तो यहाँ पे K और Cl, यहाँ पे KCl बनाएगा, तो यहाँ पे बन गया KCl आपका। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से कुछ कंपाउंड आपका बन गया, यहाँ पे देख सकते हैं, ड्रॉ करेंगे इसको तो यहाँ पे आपको इस तरह से कंपाउंड मिलेगा। तो यहाँ पे एक नाइट्रोजन और यहाँ पे इस नाइट्रोजन को कौन कनेक्ट रहेगा, एक एलिफेटिक आर ग्रुप कनेक्ट रहेगा। तो यहाँ पे हमने इथिल लेके रखा है तो यहाँ पे इथिल लेंगे, यहाँ पे आप मिथिल इथिल कोई भी यहाँ पे एलिफेटिक ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये हो गया आपका क्या बोलते हैं, यहाँ पे इस नाइट्रोजन को यहाँ पे क्या कनेक्ट है, इथिल ग्रुप कनेक्ट है, तो इसको एन अल्किल और ये जो अल्किल ग्रुप है यहाँ पे हम कोई भी ले सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे इथिल लिया हुआ है तो इसको हम बोलेंगे एन इथिल थैलीमाइड। तो यहाँ पे मिथिल है तो मिथिल थैलीमाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे कोई भी एक अल्किल ग्रुप यहाँ पे आप ले सकते हैं, तो यहाँ पे एक आपका आर ग्रुप बोलेंगे इसको, ये क्या हो जाएगा, आर ग्रुप हो जाएगा, एक एलिफेटिक वाला आर ग्रुप है, एलिफेटिक, ठीक है। तो ये हो गया आपका एलिफेटिक। चलो नेक्स्ट बात, अब इस एन अल्किल थैलेमाइड मतलब एन इथिल थैलेमाइड के अंदर हम क्या करेंगे, NaOH add करेंगे। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि इसके अंदर हम ऐड क्या करेंगे, NaOH को इसके अंदर ऐड करेंगे। तो ऐड करने के बाद यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं ये जो दोनों पार्ट है यहाँ पे, ये दोनों बॉन्ड यहाँ पे जो कार्बोनिल नाइट्रोजन जो बॉन्ड है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। तो ये बॉन्ड यहाँ पे टूटेगा, तो इसमें से यहाँ पे कौन सा हिस्सा कनेक्ट हो जाएगा, देख सकते हैं ओ एन ए ये वाला हिस्सा कनेक्ट हो जाएगा, देखो ओ एन ए, तो बचेगा यहाँ पे हाइड्रोजन। तो इसके दो मोल यहाँ पे हमें यूज करना है, तो इसके बचेंगे हाइड्रोजन। तो कितने हाइड्रोजन बचेंगे, यहाँ पे NaOH एक मोल है तो इसमें से एक हाइड्रोजन आएगा, दो मोल यूज किए तो हमारे पास दो हाइड्रोजन आ रहे हैं। तो दोनों हाइड्रोजन किसको कनेक्ट हो जाएँगे, ये जो दो बॉन्ड कट रहे हैं ना कार्बन नाइट्रोजन, तो यहाँ पे दोनों हाइड्रोजन यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सी एच थ्री, यहाँ पे सी एच टू और नाइट्रोजन को यहाँ पे हमारे दो हाइड्रोजन जो है यहाँ पे जुड़ जाएँगे। तो ये जो कंपाउंड है इसको हम यहाँ पे ऐसा लिखते हैं C H three C H two N H two. तो यहाँ पे ये हो गया C H three C H two N H two, ये एक प्राइमरी अमाइन है और इस प्राइमरी अमाइन का नाम क्या है, इथिल अमाइन। तो ये हो गया हमारा इथिल अमाइन। और इंपॉर्टेंट बात, ये एक आपका क्या है, एलिफेटिक अमाइन है। तो एलिफेटिक, प्राइमरी, ये सब हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सेकेंडरी टर्शरी अमाइन इस मेथड से बिल्कुल भी बना नहीं सकते, तो यहाँ पे हम वो भी मेंशन करेंगे। तो यहाँ पे एक नोट के अंदर लिखेंगे कि यहाँ पे only primary amine, only primary amine, primary amine रहेगा और वो भी यहाँ पे एलिफेटिक रहेगा। सेकेंडरी, और दूसरी बात यहाँ पे ओनली एलिफेटिक रहेगा और यहाँ पे, अ, सेकेंडरी और टर्शरी अमाइन नहीं बनेगी। तो secondary and tertiary amine can not form और कोई भी एरोमेटिक अमाइन यहाँ पे नहीं बनेगा। तो यहाँ पे not aromatic amine, not aromatic, तो एरोमेटिक तो कोई भी नहीं बनेगा। तो एरोमेटिक प्राइमरी भी नहीं बनेगा, सेकेंडरी भी नहीं बनेगा और टर्शरी भी नहीं बनेगा। तो एरोमेटिक वाली बात ही यहाँ नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस। तो इसके अंदर आपको क्या करना है, थैलीमाइड लेना है, अल्कोहलिक केओएच डालना है, एसिडिक हाइड्रोजन को निकालेंगे, वहां पे मेटल प्लेस हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एलिफेटिक अल्किल हैलाइड लेना है, तो यहाँ पे इसके साथ यहाँ पे नाइट्रोजन का ऊपर जो पोटेशियम कनेक्ट था वो निकल जाएगा और नाइट्रोजन को सीधा आर ग्रुप कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे NaOH डालेंगे, NaOH क्या बनेगा, यहाँ पे सॉल्ट बनाएगा, तो थैलिक एसिड का सॉल्ट बन गया। उसके बाद यहाँ पे उसके साथ यहाँ पे आपका प्राइमरी अमाइन बनेगा। तो ये हो गया हमारा complete phthalimide, Gabriel phthalimide synthesis, ठीक है। चलो आगे नेक्स्ट।